अगर आपके पास oppo a78 5g या oppo a77 है तो उसके अंदर आप वाईफाई कनेक्टिंग की प्रॉब्लम को कैसे सोल्व कर सकते हैं। तो जैसे हम नीचे की तरफ स्वाइप करते हैं, स्वाइप करने के बाद आप देखते हो कि हमको वाईफाई हमारा जो कि है ऑप्शन हमें आ जाता है, तो हम इसको टैप करके होल्ड रखते हैं। तो जैसे कि आप देखते हो हमारा जो कि हमारे पर वाईफाई है वो कनेक्ट है। तो यहाँ पर नो इंटरनेट की प्रॉब्लम आ रही है। तो नो इंटरनेट की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले अपना जो कि वाईफाई होता है उसको कम से कम एक से दो मिनट तक बंद कर देना है। अगर तब भी आपका वाईफाई नहीं चलता तो आप ये इसके आई बटन है, आई बटन पे जाएँ। आई बटन पे जाने के बाद यहाँ पर डिस्कनेक्ट कर लें एक बारी वाईफाई को, फिर उसके बाद कनेक्ट कर लें। अगर उसके बाद भी अगर आपका जो कि इंटरनेट नो इंटरनेट दिखा रहा है, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, ये अभी भी हमारा नो इंटरनेट दिखा रहा है। उसके बाद हमको यहाँ पर एक बार इसे फॉरगेट कर देना है। फॉरगेट कर दिया। फॉरगेट करने के बाद हमारा वही वाईफाई आ गया। हम इसको दोबारा से जो कि है कनेक्ट करेंगे। यहाँ पर पासवर्ड आपका एंटर कर देना है, जो भी आपका पासवर्ड हो। यहाँ पर क्लिक पे टैप कर देना, जो कि हमारा चेक मार्क का ऑप्शन होता है। उसके बाद भी आप देखते हो हमारा जो कि है वाईफाई अभी कनेक्ट नहीं हुआ। तो हमें करना क्या है उसके बाद, सिंपल सा तरीका है, आपको यहाँ से सेटिंग पे जाना है। आपकी सेटिंग कहीं भी हो सकती है। सेटिंग के आइकन पे आपको टैप कर लेना है। सेटिंग के आइकन पे टैप करने के बाद आपको यहाँ से आना है नीचे। नीचे जाने के बाद आप जैसे देखते हो यहाँ पर हमको फिर आपको क्या कहते हैं इस वाली सेटिंग पर टैप कर देना है, जो कि हमारी एडिशनल सेटिंग। उसके बाद आपको सबसे नीचे जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन शो हो रहा होगा बैकअप एंड रीसेट, आपको इस पर टैप कर देना है। टैप करने के बाद फ़ोन रीसेट पे आपको फिर से टैप कर लेना है। उसके बाद जैसे आप देखते हो हमको यहाँ पर रीसेट नेटवर्क की सेटिंग यहाँ पर हमारी शो हो जाती है। आपको एक बार क्या करना है, इस पर टैप कर लेना है, आपका जो भी पासवर्ड हो उसे एंटर कर देना है। रीसेट नेटवर्क सेटिंग क्लिक, थोड़ा सा वेट कर लेंगे। हमारा जो कि है हमारा जो कि वो है नेटवर्क सेटिंग है वो हमारी रीसेट हो गई है। फिर उसके बाद आप जैसे ही देखते हो कि हमारे जो कि वाईफाई की प्रॉब्लम होती है, हम यहाँ से नीचे की साइड स्वाइप करते हैं, टैप करके होल्ड रखते हैं, मोर के ऑप्शन पे जाते हैं। तो जैसे ही हम यहाँ पर पासवर्ड का एंटर डाल देते हैं, कनेक्ट करा, तो हमारे पासवर्ड की जो कि प्रॉब्लम होती है वो सॉल्व हो जाती है। इस तरह से आप अपने फ़ोन में भी कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगती है वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।